Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूं और साथ ही साथ ये आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और प्रसन्न होकर अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। साथ ही साथ पढ़ाई करने के साथ साथ क्या कर रहे हैं, परीक्षाओं की तैयारी। यस, परीक्षाओं की करना है आपको तैयारी जोरों से, जोरों से, लेकिन चिंता से नहीं। बहुत अच्छे से अपने आप का ख्याल रखना है, खाने पीने का, सोने जागने का, ताकि आप रहेंगे स्वस्थ और परीक्षाएं भी जाएंगी नंबर वन। तो प्यारे विद्यार्थियों, हम हैं आपके लिए, Magnet Brains है आपके लिए, जो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन के साथ साथ सभी प्रकार के कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के वीडियोस भी 100% फ्री प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ अब आ गई है Magnet Brains की बुक्स और ई बुक्स, जिनमें है बहुत कुछ। जी हाँ, जो आपको क्रैक करवाने वाली हैं एग्जाम, जो बोर्ड एग्जाम है उसमें तो आपकी हेल्प करेंगी ही करेंगी, साथ ही साथ जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स आप अटेम्प्ट करने वाले हैं उनमें भी पूरी पूरी हेल्प करेंगी। तो आप जरूर इनका लाभ उठाइएगा। डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर लिंक दी है, क्लिक कीजिए और आपको अधिक जानकारी भी प्राप्त हो जाएगी और आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और बुक्स को हाथ में लेकर पढ़ भी सकते हैं। सब कुछ सुविधा दी है, बस आपको क्लिक करना है और फॉर्म फिल करना है। चलिए अब हम चलते हैं इस Video की तरफ। हमने अपनी पाठ्य पुस्तक अंतरा का पार्ट चार शुरू कर दिया है और इसमें आज हम इस Video में करने वाले हैं NCERT Solutions. हमने देखा है बनारस में क्या है, दिशा के माध्यम से कवि ने क्या दिखाया है, बनारस में आया वसंत, ठीक है। और साथ ही साथ कवि ने यह भी बताया है कि वहां का जो आ, लोग हैं या वहां का जो वातावरण है वो इतना स्थिरता के साथ है, कोई आपाधापी नहीं, कोई भाग दौड़ नहीं, कोई चिंता नहीं, कोई ऐसी होड़ की भावना नहीं, आराम से चलता है सब स्मूथली, आराम से, स्थिरता के साथ। सबको पता है हाँ जीवन नश्वर है। क्यों? क्योंकि गंगा नदी है पवित्र, वहां पर शवों का प्रवाह भी किया जाता है, है ना। और तो ये सब लोग देखकर उनको ये रहता है कि हम हैं यहाँ और जाना है हम सबको एक दिन। और साथ ही साथ दिशा कविता में ये बताया कि जब कवि जाते हैं और पतंग उड़ाते हुए बच्चों को देखते हैं तो अचानक बच्चों से पूछते हैं कि भाई हिमालय किस दिशा में है? तो बच्चे तो पतंग चारों तरफ उड़ रही है और चारों तरफ वो सिर्फ और सिर्फ अपनी पतंग को ही देख पाते हैं। तो वो जल्दी जल्दी में जवाब देते हैं कि हिमालय यहाँ है, यहाँ है, जिस तरफ हमारी पतंग उड़ रही है। तब जाकर कवि को ये लगा कि सच में मुझे ये लगता था कि सिर्फ उत्तर में ही हिमालय है, लेकिन बच्चों के मनोविज्ञान को या साइकोलॉजी को समझकर मुझे ये समझ आया कि जिस तरफ हमारा ध्यान या जिस तरफ, जिस ओर, जिस खेल में वो व्यस्त हैं या लगनशील हैं, उन्हें हर तरफ अपनी पतंग दिखाई दे रही, तो उनको हर तरफ हिमालय भी दिखाई दे रहा है। मतलब हर दिशा एक है उनके लिए। चलते हैं हम पहले प्रश्न की ओर। बनारस में वसंत का आगमन कैसे होता है और उसका क्या प्रभाव इस शहर पर पड़ता है, बताइए क्या प्रभाव पड़ता है इस शहर पर?
तो बनारस शहर में वसंत का आगमन धीरे धीरे होता है और जब बनारस शहर में वसंत का आगमन होता है तो संपूर्ण शहर में एक बवंडर सा छा जाता है, जिसकी धूल संपूर्ण शहर को किरकिरा कर देती है, क्योंकि सबको लगता है कि ये क्या हुआ, कैसा हुआ। सबका जैसे समय ठहर सा जाता है, थम सा जाता है कि सबको एकदम से ये लगने लगता है कि हाँ, जीवन का अंत है। सब उस पल को हर समय अपने मन और मस्तिष्क में रखे रहते हैं, तभी तो वहां कोई होड़ नहीं है, कोई ईर्ष्या नहीं है, कोई भेदभाव नहीं है। बहुत आराम से वहां के लोग अपना जीवन व्यतीत करते हैं। अब है अगला प्रश्न, खाली कटोरों में वसंत का उतरना से क्या आशय है? खाली कटोरों में वसंत का उतरने इस बात का प्रतीक है कि जब वसंत आता है तो संपूर्ण बनारस शहर में एक चमक सी छा जाती है और उस चमक के कारण लोगों की भीड़ बनारस के घाट में पहुंच जाती है और घाट में बैठे भिखारियों के खाली कटोरे भी पैसे से भर जाते हैं। इसलिए यहाँ पर लिखा है कि खाली कटोरों में भी वसंत आ गया। उनको भी लगता है जैसे उनके जीवन में भी बहुत कुछ अच्छा हो गया। तो वसंत ऋतु के आते ही वहां यात्रियों की, तीर्थाटनियों की वहां पर भीड़ लगती है और जब भीड़ आती है तो भिखारियों को भी पैसे मिलते हैं और उनका कटोरा भर जाता है, जिससे उन भिखारियों के जीवन में भी वसंत आ जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, बनारस की पूर्णता और रिक्तता को कवि ने किस प्रकार दिखाया है? पूर्णता भी है और रिक्तता भी है, आखिर क्या कहना चाहते हैं कवि? ध्यान दीजिएगा बेटा इस प्रश्न पर। बनारस शहर की पूर्णता खुशी से भरे दिन को दर्शाता है कि किस तरीके से यह शहर प्रसन्नता में परिवर्तित हो जाता है जब वसंत आता है। समझ में आया कि जो पूर्णता है वो खुशी से भरे दिन को दर्शाता है कि जैसे ही वसंत का आगमन होता है तो हर चेहरा खिल जाता है, हर एक चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है, प्रसन्नता छा जाती है। और रिक्तता, एक तरफ प्रसन्नता है, दूसरी तरफ रिक्तता है। रिक्तता मृत शरीरों को दर्शाता है, मृत शरीरों को दर्शाता है जिनका सदियों से गंगा के घाट पर ले जाकर अंतिम संस्कार किया जाता है। और यह मिथकता है कि मृत व्यक्ति को गंगा के घाट में जलाने से उसके जीवन मरण की समस्या हमेशा के लिए समाप्त हो जाती है। ठीक है, ऐसा भी सुनने में आता है, चला आ रहा है वेदों पुराणों से या सुनने में कि गंगा घाट पर प्रवाहित कर दिया है, इसका आ, मतलब शव को जला दिया गया है, तो मृत व्यक्ति को गंगा घाट में जलाने से जीवन मरण की समस्या हमेशा के लिए समाप्त हो जाती है, ये भी कहा गया है।
आगे चलते हैं प्रश्न पर, बनारस में धीरे धीरे क्या क्या होता है? धीरे धीरे से कवि इस शहर के बारे में क्या कहना चाहते हैं? आखिर कवि ने ये प्रश्न भी तो कर सकते थे कि बनारस में क्या क्या होता है, लेकिन कवि ने क्या कहा? बनारस में धीरे धीरे क्या क्या होता है। तो बनारस कविता के अनुसार बनारस में सब कुछ धीमी गति से होता है। शाम भी धीरे धीरे होती है, मंदिर में घंटा भी धीरे धीरे बजता है और इस शहर के लोग धीरे धीरे चलते हैं। भागदौड़ नहीं है, आपाधापी नहीं है, होड़ चाल कुछ भी नहीं है। धीरे धीरे से कवि इस शहर के बारे में यह बताना चाहते हैं कि इस शहर में इतनी एकता है कि सभी लोग एक सूत्र में बंधकर, एक साथ रहकर सभी कार्य को धैर्य के साथ धीमी गति से पूर्ण करते हैं, जिस कारण आज बनारस की संस्कृति, बनारस की धरोहर सब कुछ एक स्थान पर स्थिर है। चाहे वह तुलसीदास जी के खड़ाऊ हो, गंगा नदी हो या नाव हो, सभी धीमी गति के कारण ही वहां पर स्थिर हैं। सब कुछ यथावत है। यथावत शब्द है बेटा जिसका अर्थ होता है कि जैसा था वैसा ही है, ठीक है। यथावत मतलब सब कुछ एक स्थान पर स्थिर है, चाहे वह तुलसीदास के खड़ाऊ हो, गंगा नदी हो या नाव, सब कुछ धीमी गति से वहीं पर स्थिर है, वैसा ही है जैसा सदियों पहले था। अगला प्रश्न है, धीरे धीरे होने की सामूहिक लय में क्या क्या बंधा है, बताइए। धीरे धीरे होने की सामूहिक लय में संपूर्ण बनारस शहर बंधा हुआ है। कैसे बंधा हुआ है? बंधे होने के कारण इस शहर में मजबूती है, पूजा पाठ, रीति रिवाज सब कुछ वैसा का वैसा ही है जैसे सदियों से चलता आ रहा है। जैसे हम वेदों और पुराणों में सुनते हैं ना, वैसा ही आज भी सब कुछ वैसा ही है। इसलिए यहाँ पर यही है कि धीरे धीरे अर्थात सब कुछ एज it is है। अब है अगला प्रश्न, सही सांझ में घुसने पर बनारस की किन किन विशेषताओं का पता चलता है? सही सांझ, सांझ मतलब जब संध्या आरती होती है, चारों तरफ गंगा नदी में दीपक की पंक्तियां, चमचमाते हुए दीपक, जलते हुए दीपक दिखाई देते हैं। तो अब देखो, सही सांझ में घुसने पर बनारस की निम्नलिखित विशेषताओं का पता चलता है। पहला है, मंदिरों में आरती के कारण समस्त वातावरण आलोकित हो जाता है। जब आरती होती है तो दीपक की लौ से संपूर्ण वातावरण जैसे प्रकाशमय हो जाता है, चारों तरफ प्रकाश ही प्रकाश छा जाता है।
और जब आरती होती है तो संपूर्ण बनारस शहर सुंदर दिखने लगता है। जीवन के दो पहलू, जीवन एवं मरण का पता भी चलता है। सब कुछ सबकी आंखों के सामने, सब कुछ सबको पता चलता है कि यहाँ शाश्वत कुछ भी नहीं है। ये जो जीवन है वह शाश्वत कुछ भी नहीं है, सब कुछ नश्वर है। ये जीवन, मनुष्य जीवन नश्वर है। तो यहाँ जीवन मृत्यु का पता भी चलता है। जीवन के दो पहलू, जीवन और मरण का भी सांझ, सही सांझ में पता चलता है। अगला प्रश्न है, बनारस शहर के लिए जो मानवीय क्रियाएं इस कविता में आई हैं उनका व्यंजनार्थ स्पष्ट कीजिए कि किस तरह से बताया है। तो बनारस शहर के लिए जो मानवीय क्रियाएं इस कविता में आई हैं वे हैं, पहला है, वसंत के आने से संपूर्ण शहर में किरकिराहट हो जाती है। वसंत के आ जाने से संपूर्ण शहर, जैसे अब देखो यहाँ भारी भीड़ आ जाती है, लोग आ जाते हैं, एक टांग पर संपूर्ण बनारस शहर खड़ा है। इस बात का तात्पर्य है कि इस शहर को आधुनिकता के विषय में कोई भी ज्ञान नहीं है। वह अपने आध्यात्मिक रंगों में इस कदर रंग चुका है कि वह अपने दूसरे पक्ष से बिल्कुल अनजान है। मतलब वो एक टांग पर जैसे पहले खड़ा था वैसे ही आज भी खड़ा है। उसे किसी भी तरह की जो वैज्ञानिक चेतना है या तकनीकी विज्ञान है उसकी होड़ में वो शामिल नहीं है। जैसा सदियों पहले था वैसा ही आज है। अब हमें देखना है, अगला प्रश्न आया है, शिल्प सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। हमें बताना है शिल्प मतलब रचना, ठीक है, कि किस तरह की जो पंक्तियां हैं उसमें क्या आ जाने से सुंदरता आई है। क्या है यह धीरे धीरे होना, रिक्त स्थान समूचे शहर को। तो यहां पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग हुआ है। पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार कहां होता है बेटा? जहां पर दो समान शब्द, जहां पर दो समान शब्दों की आवृत्ति हो, आवृत्ति का अर्थ होता है रिपीटेशन, और उनके अर्थ भी एक ही हो, समान ही हो, ठीक है। तो यहां पर धीरे धीरे दो बार आया है और धीरे धीरे का अर्थ धीरे धीरे ही है, तो पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग हुआ है। बनारस में धीमी गति से बदलाव हो रहा है, इस बात का वर्णन है। अगला है, अगर ध्यान से देखो और आधा नहीं है, मतलब आधा है आधा नहीं है। बनारस शहर अपने आप में पूर्ण नहीं है, ऐसा कवि ने यहां पर बताया है। अनुप्रास अलंकार है। अगर ध्यान से देखो आधा है आधा नहीं है, ठीक है, तो यहां पर अनुप्रास अलंकार दिया है।
एक टांग पर यह मुहावरा है, अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है, तो ये भी बताया है। अगला है, हम चलते हैं दिशा के प्रश्न उत्तरों की तरफ। बच्चे का इधर उधर कहना क्या प्रकट करता है कि इधर है, कहाँ है हिमालय, इधर उधर, क्या कहना चाहता है कि उसके लिए तो हर दिशा उसकी पतंग की दिशा है, हर दिशा में पतंग ही है। ठीक है, तो बच्चे का इधर उधर कहना यह बताता है कि जिस दिशा में बच्चों की पतंग उड़ती चली जा रही है, ठीक उसी दिशा में हिमालय है। स्कूल जाने वाले बच्चों को हिमालय की दिशा के बारे में क्या पता, लेकिन उन्होंने बाल मनोवैज्ञानिकता का परिचय इस उत्तर के माध्यम से दिया है कि जो चाइल्ड साइकोलॉजी है वो अपने विचार के अनुसार बच्चों की जिस भी कार्य में रुचि होती है या जिस भी खेल में वो लीन होते हैं, बस उनको वही दिखाई देता है। उसी तरह से हम भी जिस भी जो भी हम कार्य कर रहे होते हैं, यदि हम उस कार्य में पूरी तरह से लीन हैं, पूरी तरह से समर्पित हैं, तो हमें कुछ ना तो सुनाई देगा ना कुछ दिखाई देगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, मैं स्वीकार करूं मैंने पहली बार जाना हिमालय किधर है। प्रस्तुत पंक्तियों का भाव स्पष्ट करना है। तो कवि बच्चों से प्रश्न पूछने के पूर्व कवि को हिमालय की दिशा का पता था। कवि जानते थे कि हिमालय कहाँ है, उत्तर दिशा में है, परंतु बच्चों के जवाब ने कवि को गलत साबित कर दिया। बच्चों को केवल पतंग ही चारों ओर दिख रही थी, इसलिए उन्होंने हिमालय की दिशा अपने पतंग की उड़ने की दिशा को बताया। तो इस तरह से हमने यहाँ पर यह भी जाना कि बाल मनोविज्ञान के अनुसार कवि ने यहाँ पर बच्चों की मानसिकता का भी वर्णन किया है। साथ ही साथ बनारस में क्या माहौल रहता है, क्या वातावरण रहता है, वसंत के आ जाने से कितना सुंदर माहौल रहता है, वहां के भिखारियों के भी कटोरे में मानो वसंत आ गया हो। वसंत के आने का अर्थ है चारों तरफ सुंदरता ही सुंदरता बिखरना। तो आशा करती हूं आपने ध्यानपूर्वक सुना है और समझ में अवश्य आया होगा। इसी तरह से हर एक प्रश्न के चार तरह से वीडियोस आपके समक्ष आएंगे। सबसे पहला वीडियो व्याख्या, व्याख्या जिसमें कवि परिचय होगी, फिर एनसीईआरटी समाधान और एमसीक्यू, साथ ही साथ वन शॉट रिवीजन या कंप्लीट चैप्टर रिवीजन जिसमें आप संपूर्ण चैप्टर का जो भी कविता होगी उसका व्याख्या और साथ ही साथ पाठ होगा तो उसका सार और कुछ प्रश्नों और उत्तरों की भी यहाँ पर विवरण देख पाएंगे। तो प्यारे विद्यार्थियों, बने रहो हमारे साथ, हम हैं आपके लिए। ऑल द बेस्ट, मिलते हैं।